एक बार की बात है एक बहुत बड़ी आर्ट गैलरी ने एक कॉंटेस्ट टिक्लियर किया उसमें उन्होंने अनाउंस किया कि जो भी पेंटर पीस को डिपिक करने वाली वर्ल्ड की सबसे अच्छी पेंटिंग बनाएगा उसको 10 миллиon डॉलर का नाम मिलेगा यह बात पूरी दुनिया में फैल गई और पूरी दुनिया से हजारों पेंटर्स ने अपनी-पेंटिंग भेजी उस कॉंटेस्ट में पार्टिस्पेट करने के लिए उन हुझारों पैंटिंग्स में से जो इस कॉंटेस्ट के जज़िस थे उन्होंने फाइनली सौ पैंटिंग्स को शॉट लिस्ट किया और उन उन Scent Rem Texas के एक एग्जिबीशन लगाई उस एग्जिबीशन में इन सारे पैंटर्स को तो इंवाइट किया ही किया साथ ही साथ मीडिया वाले भी बैठे हुए थे और मीडिया वालों के साथ हजारों लोगों की भीड भी जमा थी क्योंकि प्राइज अमाउंट इतना बड़ा था तो सबका इंटरस्ट था ये जानने में कि कौन जीतेगा कि वो पेंटिंग कैसी होगी और कौन वो पेंटर होगा जिसको इतना बड़ा माउंट मिलेगा फाइनली वो दिन आही गया महाँ पर सारी ही पेंटिंग्स देखने लायक थी और एक से बढ़कर एक थी उसमें से कुछ पेंटिंग्स थी जहाँ पर सबसे ज़्यादा भीड थी जैसे एक पेंटिंग्स थी जहाँ पर एक बिल्कुल साफ पानी की नदी बह रही थी जिसके पीछे कुछ पहाड थे उसके ओपर बर्व चमी हुई थी और पीछे से सन्राइस हो रहा था एक और पेंटिंग्स थी जहाँ पर पेंटर ने पीस को डिपिक किया था फुल मून नाइट के थुरू यानि कि एक बिल्कुल पीसफुल लेक थी जिसका पानी बिल्कुल स्टिल था इत्मा स्टिल कि उसके अंदर आप रिफ्लेक्शन देख सकते थे आस पास में जो भी कुछ था उसका बिल्कुल एक मिरर की तरह अब बिल्कुल डाक आसमान में कुछ तारे चमक रहे थे और एक चांद चमक रहा था उसके अलावा एक पेंटिंग थी जिसमें बिल्कुल सफेद बादल थे नीला आसमान था और बिल्कुल हरी-हरी घास थी यानि कि सारी ही पेंटिंग्स ऐसी जिसको देख करके ही मन शान्त हो जाए तो कॉंटेस्ट बहुत ही टफ था व्योंकि सारी पेंटिंग्स एक से भढ़कर एक थी तो जजिस के लिए शॉटलिस करना कि कौन सी पेंटिंग बेस है दाट वस वेरी-वेरी डिफिकल्ट लेकिन वो मुमेंट आ ही गया जब जजिस ने अपना माइंड मेक अप कर लिया और एक पेंटिंग को इन सारी पेंटिंग्स में से सिलेक कर लिया और उस पेंटिंग को एक बड़ी से कर्टेन के पीछे रख दिया सामने वो सारे पेंटर्स बैठे हुए थे, मीडिया वाले थे और हजारों लोगों की भीर थी सबकी किरोसिटी भड़ती चली जा रही थी क्योंकि अमाउंट बहुत बड़ा था लेकिन जैसे ही वो परदा हटा और सामने से सबने उस पेंटिंग को देखा तो सब हैरान रह गए सब एक दूसरे की शकल देखने लगे किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि एक्चुल में हो क्या रहा है क्योंकि वो पेंटिंग जो वहाँ पर दिख रही थी वो दूर दूर तक शांती को डिपिक्ट नहीं कर रही थी तो सब को लगा कि शायद उस आर्ट गैलरी से कोई गलती हुई है या जजिस से कोई गलती हुई है और किसी गलत पेंटिंग को वहाँ पर रख दिया है तो कुछ पेंटर्स एक साथ गए जा करके उस आर्ट गैलरी के उनर से मिले और जा करके उससे पूछा कि क्या ये कोई गल्ती है गल्ती से कहीं कोई गलत मिंटिंग तो आपने वहाँ पे नहीं रख दी है तो Art Gallery वाला थोड़ा सा मुसकुराया और बोला नहीं ये Painting बिल्कुल ठीक है जजेज ने इसी Painting को सिलेक किया है और ये ही Painting आज की बिनर है सारे पेंटर्स ये जवाब सुन करके गुसे से भर गए और सबने मिल करके रिवोल्ट कर दिया और ये देख करके सारे मीडिया वाले अपनी जगे से खड़े हुए और भागते हुए गए उस आर्ट गैलरी के उनर के पास में सो रहा है आसमान में बिजली कड़क रही है काले बादल है ये सब तो आपने देख लिया लेकिन एक चीज नहीं देखी कि इस पेंटिंग में एक घर भी है उस घर में एक चोटी सी खिड़की है जहां पर एक आदमी खड़ा हुआ है ध्यान से जा करके देखिए वो जो आदमी खड़ा हुआ है और बाहर देख रहा है उस घर से उसके चेहरे पर कोई डर नहीं है बलकि एक हलकी सी मुस्कान है एक ठहराव है एक सुकून है और ये ही है शान्ती का असली मतलब यानि कि शान्ती का मतलब ये नहीं है कि हमारे बाहर सब कुछ शान्त है और फिर हम शान्त है क्योंकि वो टेंपररी है असली शान्ती का मतलब ये है कि हमारे बाहर चाहे जो कुछ भी हो रहा हो हम अंदर से पूरी तरह से शान्त है हमारा मन शान्त है क्योंकि जिसका मन शान्त नहीं है उसको चाहे आप कितनी भी सुन्दर से सुन्दर जगे पर ले जा करके बिठा दो वो वहाँ पर भी जा करके दुखी ही रहेगा लेकिन दूसरी तरफ से जिसका मन शान्त है उसके बाहर चाहे कुछ भी हो रहा हो चाहे मौसम कैसा भी हो चाहे उसके आस-पास में सब कुछ तहस नहस हो रहा हो तुफान हो लेकिन वो अंदर से बिलकुल शान्त रहेगा और यही है शान्ती का असली मतलब एक बार की बात है एक छोटे से गाउं में एक आदमी रहता था उसके घर के पास में एक पहाड था जहांपर वो रोज सुबह जाता उस पहाड पर थोड़ी देर के लिए वो बैठता फिर वापिस आ जाता तो रोज की तरह वो सुबह सुबह जा रहा था पिछे से उसका छोटा सा बेटा आया उसने आकर के उसका हात पकड़ लिया और कहा कि आज मैं भी आपके साथ चलूगा उसने पहले तो उसको थोड़ा सा समझाया और मना किया, कहा कि जो रास्ता है वो बहुत ही छोटा है और चड़ाई बहुत ज्यादा है तो तुम मेरे साथ नहीं चल पाऊगे लेकिन फिर जब उस बेटे ने जित करी तो पिता मान गया तो दोनों पहार पर चड़ने लगे पिता ने बेटे का हाथ कसके पकड़ा हुआ था लेफ साइड में पहार थे राइट साइड में खाई थी और रास्ता बहुत ही चोटा था और वो पहार की चोटी तक पहुचने ही वाले थे तब ही रास्ते में एक बड़ा सा पत्थर आया क्योंकि पिता उस रास्ते पर रोज आता था तो उसको पता था कि वहाँ पर पत्थर है तो वो साइट से निकल गया लेकिन चुब बेटा था उसका ध्यान कई और था तो उसका घुटना जा करके उस बड़े से पत्थर पर टकरा गया तो फिर उस बच्चे के मूँ से एक चीक निकली और जैसे ही वो चीका उसकी आवाज उन पहाडों में गुंजने लगी इससे पहले उस बच्चे ने कभी भी अपनी आवाज की गुंज नहीं सुनी थी तो उसे समझ नहीं आये किया हो रहा है वो अंदर से थोड़ा सा घबरा गया उसे लगा कि शायद कहीं कोई है जो छुप करके उसको देख रहा है और उसका मजाख उड़ा रहा है फिर उस बच्चे ने बोला कौन हो तुम तो जब उस बच्चे ने इस गुंज को सुना उसे गुसा आ गया उसे लगा कि कौन है ये जो मेरा मजाख उड़ाए चले जा रहा है फिर उसने गुसे से कहा मैं तुमें छोड़ू मानाई और फिर जैसे उसने इस गुंज को सुना वो घबरा गया उसके पिता समझ गए थे कि क्या हो रहा है उसने पिता का हाथ कसके पकड़ लिया और उसे पूछा कौन है ये जो मुझे इतना तंक कर रहा है कौन है ये जो मुझे इतना डरा रहा है तो उसके पिता थोड़ा सा मुस्कराए और उन्होंने खाई की तरफ देखा और जोर से बोला मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ ये सुनकर वो बच्चा हैरान हो गया उसे समझ नहीं आया कि हो क्या रहा है कि वो ही इनसान जो उसका मजाक उड़ा रहा है और उसको तंग कर रहा है वो उसके पिता को बोल रहा है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ तो उसके पिता ने अपने बेटे को देखा और वो समझ गए कि उसके मन में क्या चल रहा है और फिर दुबारा उन्होंने बोला तुम बहुत अच्छे हो और ये सुनकर उनका बेटा भी थोड़ा समस्कुराया और पूछा अपने पिता से कि ये क्या हो रहा है और फिर उसके पिता ने अपने बेटे को समझाया ये जो आवास तुम सुन रहे हो ना ये किसी और की नहीं है ये तुमारी ही आवास है जो कि पहाडों में गुंज रही है और तुम्हें अपनी ही आवाज सुनाई दे रही है जैसा तुम बोलते हो ठीक वैसा ही तुम्हे सुनाई देता है अगर तुम गुसे से कुछ कहोगे तो पलट करके जो आवाज आईगी उसमें भी गुसा होगा लेकिन अगर तुम कुछ अच्छा कहोगे तो वावाज भी अच्छी होगी बिल्कुल इसी तरह से हमारी जिंदगी में भी होता है जैसा तुम अपने मन में इस जिंदगी के बारे में सोचते हो ये जिंदगी तुमारे लिए बिल्कुल वैसी ही हो जाती है अगर तुम मनी मन अपने आपको ये बोलते रहोगे कि मेरी जिन्दगी तो बहुती बुरी है तो तुमारी जिन्दगी सच में बुरी हो जाएगी और अगर तुम अपनी जिन्दगी से प्यार करोगे तो तुमारी जिन्दगी भी तुम से प्यार करेगी ये बात उस बच्चे के दिमाग में घर कर गई और फिर वो दोनों उस पहाड की चोटी पर गए लेकिन बच्चे के दिमाग में यही बात गूम रही थी और फिर वो बच्चा खिल खिला के हसा और उसने अपने दोनों हाथ खोले और अपनी पूरी ताकत से बोला मैं तुम से बहुत प्यार करता हूँ एक बार की बात है एक बहुत बड़ा नेता एक सादू के छोटे से आश्रम में गया क्योंकि उसने बहुत सुना था उस सादू के बारे में और उसके मन में आया है कि मैं एक बर जा करके देखता हूँ कि लोग इतनी तारीफ क्यों करते हैं उसकी तो जब वो इस आश्रम में गया तो वहाँ पर एक छोटा सा कमरा था जहाँ पर एक कालीन बिछा हुआ था महाँ पर कुछ लोग बैठे हुए थे नीचे और सादू जी सामने बैठे हुए थे कुछ सवाल जवाब चल रहा था तो जैसे ही वो अंदर गया वो अकेला नहीं था उसके साथ में चार बॉडी गार्ट भी थे और उसको ये आदत थी कि जहां पर भी वो जाता था लोग अपनी जगे से खड़े हो जाते थे उसकी तरफ देखते थे हाथ जोड़ते थे अपना सर जुकाते थे लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सादू ने उसकी तरफ देखा तक नहीं क्योंकि वो सादू किसी के सवाल का जवाब दे रहे थे लेकिन नेता को इस बात पे गुस्सा आ गया नेता को लगा कि ये मेरी बैज़ती है तो उस नेता ने सादू की बात को बीच में ही काटते हुए थोड़ा गुस्से से कहा मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ सादू ने उसकी तरफ देखा और बोले आप थोड़ी दे रुकिए पहले मैं इनके सवाल का जवाब दे लू उसके बाद में मैं आपसे बात करूँगा तब तक अगर आप चाहें तो आप बैठ सकते है बस सादू का इतना कहने की देर थी नेता का चेहरा गुस्से से लाल हो गया और फिर उसने अपना सारा गुस्सा उस सादू के ओपर निकाल दी अभी तक वो नेता बहुती तमीच से बात कर रहा था यानि कि आप आप कहे करके बात कर रहा था अब वो तू तू तड़ाख पर उतर आया नेता ने उस सादू को कहा तुझे पता भी है मैं कौन हूँ और तु किस से बात कर रहा है सादू ने उसकी तरफ देखा और कहा मुझे इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कौन है लेकिन आप जो कोई भी है अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके सवाल का जबाब दू या आप से बात करूँ तो आपको कुछ देर रुकना होगा और सादू के ये कहते ही नेता गुसे से पागल हो गया और वहीं सब के सामने चीखने चिलाने लगया अब मैं तुझे तेरी असली उकाद दिखाऊँगा तुने मुझे से पंगा लेकर कर ठीक नहीं किया तुझे पता भी है मैं तेरे बारे में क्या सोचता हूँ सादू ने फिर से उसकी तरफ देखा और बढ़ ही प्रेम से कहा कि मुझे इससे कोई फ definiction पड़ता है कि आप मेरे बारे में क्या सोचते है आप जो चाहे वो मेरे बारे में सोच साकते है फिर उस नेता ने बोला कि तू चाहए सुनना चाहता है या नहीं लेकिन मैं तुझे बताऊओंगा यही सब के सामने कि मैं तिरह बारे में क्या सोचता हूँ तू एक बहुत ही घडिया इंसान है तू कोई सादू नहीं है तू एक धोंगी है पाकंडी है और यहाँ पर जितने भी लोग बैठे हैं उन सब को बेवकू बना रहा है तेरा बस एक ही मकसद है कि इन लोग की जेब में जितना भी पैसा है वो सब तेरे पास में आ जाए तू अपने फाइदे के लिए इन लोगों का इस्तमाल कर रहा है और अब मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला तेरा परदा फाश करके रहूँगा पूरी दुनिया के सामने लेकिन उसके इतना बोलने के बाद भी उस सादू के चेहरे पर हलकी सी मुसकान बनी ही रही ये देखकर वो और तिल मिला गया और उसने कहा अब बहुत हुआ अब मैं या एक मिनिट भी नहीं रुकने वाला लेकिन अभी भी तेरे पास में मौका है अगर मुझे माफी मांगनी है या मुझे कुछ कहना है तो कह सकता है इतना सब होने के बाद भी सादू बिल्कुल शान था और उनके चेहरे पर एक मुसकान थी उन्होंने अपनी आखे बंद कर ली फिर सादू ने अपनी आखे खोली हाथ जोडे और कहा कि मुझे आपसे कोई गिला शिक्वा नहीं है मेरे मन में आपके लिए कोई बी गलत खयाल नहीं है जो भी आपने मेरे बारे में कहा वो आपकी अपनी सोच थी तो मुझे आपने कोई भी बुरा ही नजर नहीं आती है मुझे आप एक बहुत ही भले इंसान लगते है और सादू के इतना कहते ही नेता जी का दिमाग सातवे आसमान पर पहुँच गया उनके चेहरे पर एक अजीब सी खुशी थी क्योंकि उस सादू ने वो ही कहा जो बाकी सब लोग उस नेता को कहते है और वो खुशी खुशी उस आश्रम से अपने घर की तरफ चला गया और जा करके अपने पिता जी के साथ में बैठ गया उसके पिता जी की आँखे बंद थी और वो ध्यान में थे पूरी जिन्दगी उन्होंने सिर्फ लोगों की सेवा करी और बदले में कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं किया तो थोड़ी दिर बाद जब उन्होंने अपनी आँखे खोली और देखा अपने बेटे को अपने साथ बेठे हुए तो उनके बेटे के चेहरे पर आज एक अजीव सी खुशी थी जो आज से पहले उन्होंने कभी नहीं देखी थी फिर उसने एक एक करके सब कुछ बताया कि आज क्या हुआ किस तरह से वो आश्रम गया वहाँ पर क्या हुआ उसने क्या कहा उन्होंने क्या कहा तो जब इसके पिता जी ने पूरी बात सुनी तो थोड़ा सा मुस्कुराए और अपने बेटे को देख करके बोले कि उन्होंने तुमारी तारीफ नहीं करी है क्योंकि उन्होंने वो नहीं कहा कि जो तुम हो उन्होंने वो कहा कि जो वो खुद है और तुमने जो भी कुछ उनको कहा वो वो नहीं कहा कि जो वो है बलकि तुमने वो कहा जो तुम खुद हो यही बात वेदों में भी कही गई है यथा दृष्टी तथा सृष्टी यह दुनिया तुमें वैसी नहीं दिखती है जैसी कि यह दुनिया है यह दुनिया तुमें वैसी दिखती है ये कहानी है एक छोटी सी बच्ची की जिसको बहुत गुसा आता था बाद बाद पर गुसा आता था और जब उसको गुसा आता था तो वो ये नहीं देखती थी कि उसके सामने कौन है और जो उसके मन में आता था वो सब बोल देती थी कई कई बार तो वो कुछ चीज़े उठाती और जमीन पर फैकती और तोड़ देती तो उसके मावा बहुत परिशान हो गए उनको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे उन्होंने बहुत कोशिश करी उस बच्ची को समझाने की अलग-अलग तरीके से लेकिन वो बच्ची समझ ही नहीं रही थी फिर एक दिन उसकी माँ ने उसकी टीशन टीचर से बात करी क्योंकि टीशन टीचर ही एक ऐसी थी जिसकी की वो बात सुनती थी तो उसकी टीचर ने उसकी माँ की सारी बातों को सुना और उनको बोला कि आप चिंताम मत करो आने वाले कुछ दिनों के अंदर अंदर ही इस बच्ची और गुसा पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा उसकी मा को समझ नहीं आया लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि कोशिश करने में क्या जाता है फिर उस दिन रोज की तरह जब वो टीचर आई और वो क्लास शुरू होने वाली थी तो उसकी टीचर ने उस बच्ची से कहा कि आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे आज हमें एक गेम खेलेंगे तो बच्ची ये सुन करके बहुत खुश हो गए फिर टीचर उस बच्ची के साथ में उस घर के पीछे एक दिवार के पास में जाकर के खड़ी हो गए और उस टीचर ने उस बच्ची को कहा कि गेम ये है कि अब जब भी तुम्हें गुसा आए तुम्हें कील लेनी है और यहां पर आ करके इस दिवार में गार देनी है थोड़ी सी जितनी हो सके फिर उस बच्ची ने टीचर से पुछा लेकिन इससे क्या होगा तो टीचर ने कहा कि जब ये गेम खत्फ हो जाएगी तो तुम्हें एंड में एक प्राइज मिलेगा फिर उस बच्ची ने बिल्कुल वैसा ही किया जैसे कि उस टीचर ने कहा था यानि कि अब उसको जब भी गुसा आता तो वो जाती और जा करके एक कील उस दिवार में गार देती तो जैसा कि उस लड़की को बहुत गुसा आता था अगले दिन 8 किले गड़ी उसके अगले दिन 6, फिर 4, फिर 3, फिर 2, फिर 1 फिर एक ऐसा भी दिन आया जब एक भी बार उसको गुसा नहीं आया और एक भी कील उस दिवार में नहीं गड़ी और वो बच्ची बहुत खुश हो गई खुशी खुशी वो अपनी टीचर के पास में गई और जा करके उनको बताया कि देखो मैम आज मैंने एक भी कील उस दिवार में नहीं गाड़ी है क्योंकि मेरे को एक बार भी गुस्सा नहीं आया है तो मैम ने उसको थोड़ी सी शबाशी दी और मैम उसके साथ में इस दिवार के सामने जा करके खड़ी हो गई अब मैम ने उस बच्ची को कहा कि गेम अभी खत्म नहीं हुई है अब तुम्हे क्या करना है कि जिस भी दिन तुमकु बिलकुल भी गुस्सा नहीं आता है उस दिन के end में तुम एक कील को इस दिवार से निकाल दोगी तो बच्ची ने वैसा ही किया लेकिन क्योंकि कीले बहुत जादा थी तो एक महिने से भी जादा टाइम लग गया उन सारी कीलों को बाहर निकलने में लेकिन एक दिन ऐसा भी आया जब सारी कीले उस दिवार से बाहर निकल गई फिर वो बच्ची बहुत ही खुश हो करके अपनी टीचर के पास में गई और जाकर के बोला कि अब उस दिवार में एक भी कील नहीं है तो उसकी टीचर उस बच्ची के साथ में उस दिवार के सामने जाकर के खड़ी हुई उसने देखा कि एक भी कील नहीं है दिवार में फिर उसको उसकी एक वेवरिट चॉकलेट गिफ्ट करी और बोला कि तुम इस प्राइस को जीत गई हो बच्ची बहुत ही खुश हो गई फिर टीचर ने उस बच्ची से पूछा कि क्या तुमको इस दिवार में कुछ नजर आ रहा है तो बच्ची ने कहा नहीं मैम इसमें तो कुछ भी नहीं है सारी कीले निकल चुकी है तो उस टीचर ने कहा एक पाद ध्यान से देखो शायद कुछ नजर आए तो उस बच्ची ने दुबारा देखा और कहा मुझे कीले मैंने गाड़ी थी उसके कुछ निशान मुझे नजर आ रहे हैं दिवार में जब बच्ची ने ये देख लिया फिर उसकी मैंने उस बच्ची को कहा जैसे तुमने इस दिवार में कील गाड़ी और अब तुम उस कील को तो निकाल सकती हो लेकिन उसके निशान को नहीं मिटा सकती ठीक इसी तरह से होता है जब तुम गुसा करती हो जब तुम गुसा करती हो अपने माबाप पे या किसी पे भी तो उनके दिल पर चोट लगती है उनको दर्द होता है और वहाँ पर एक निशान रह जाता है उस निशान को तुम चाहा करके भी हटा नहीं सकती फिर चाहे तुम उनसे जितना मर्जी माफी मांग लो ये सुनकर बच्ची को अपनी गलती का हिसास हुआ और वो रोने लगी और वो भागती हुई गई और अपनी मा के पास में जा करके उनसे गले लग गई और अपनी मा को बोली कि ममा मैं आज के बाद कभी गुसा नहीं करूगी मुझे समझ आ गया है मैंने क्या गलती करी और उस दिन के बाद उस बच्ची ने कभी गुसा नहीं किया एक बार एक लड़की ने एक एंटरंस एग्जामिनेशन को क्रैक करने की बहुत कोशिश करी बहुत मेहनत करी लेकिन उसके बाद भी उसको क्रैक नहीं कर पाई बेटी को बुलाया और उन्होंने अपनी बेटी को कहा कि तुम मेरे साथ एक बार किचिन में चलो मुझे तुम्हे कुछ दिखाना है किचिन में पहले से उन्होंने गैस टोफ के ओपर तीन बोल रखे होए थे फिर उन्होंने उन तीनों बोल्स के अंदर पानी भरा एक के अंदर कुछ हालू डाले एक के अंदर कुछ अंडे और एक के अंदर कॉफी बीन्स और उसको बलने के लिए छोड़ दिया उसके बाद में पांच मिनिट हो गए दस मिनिट हो गए बीस मिनिट हो गए और वो वहाँ पर खड़े रहे अपनी बेटी के साथ में और उसको देखते रहे तो बेटी अंदर से थोड़ी सी इरिटेट होने लग गई कि यह क्या कर रहे हो आप तो उसके पिता ने कहा कि सिर्फ एक मिनिट और रुको तुमको सब समझ आ जाएगा फिर उसके बाद में एक एक करके उन्होंने गैस टोप को बंद किया और जो पहला बोल था उसमें से आलू निकाले और निकाल करके एक प्लेट पे रख दिये दूसरे बोल में से उन्होंने वो अंडे निकाले और निकाल करके एक और प्लेट में रख दिये और तीछरे बोल में से जो कॉफी थी उसको चान करके एक कप के अंदर भर दिया और वो वही सामने इस लैप पे रख दिया और अपनी बेटी से पूछा कि तुम्हें क्या दिख रहा है तो उनकी बेटी को थोड़ा सा गुसा आ गया उसने कहा कि इसमें देखना क्या है एक में आलू है एक में अंडे है और एक में कॉफी है तो उसके पिता ने कहा कि एक बर इनको छूँ करके देखो शायद तुम्हें कुछ समझ आए तो उसने सबसे पहले आलूओं को छुआ तो जब उसको छुआ और थोड़ा सा दबाया तो वो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके थे तो उसके बाद में उसके पिता ने उन अंडों को तोड़ा तो वो हाड़ थे और फिर उसके पिता ने वो कौफी वाला कप उठाया और अपनी बेटी को कहा कि एक बार इसको सूंग करके देखो तो जब उनकी बेटी ने उस कौफी को सूंगा तो उसके चेहरे पर एक स्माइल आ गए फिर उसके पिता ने अपनी बेटी को कहा कि तुमने ध्यान से देखा कि क्या हुआ यहाँ पर ये तीनों ही बिलकुल एकी सिचुएशन में गए लेकिन तीनों ने अलग-अलग तरीके से रिस्पॉंट किया तो पहला यानि की आलू जब हमने उसको उसको पानी में डाला था उससे पहले वो बहुत हाट थे और स्ट्रॉंग थे लेकिन गरम पानी में जाने के बाद में वो अंदर से बिलकुल सॉफ्ट हो गए यानि की कमजोर पड़ गए दूसरे थे अंडे जो गरम पानी में जाने से पहले अंदर से बिलकुल ही कमजोर थे लेकिन गरम पानी में जाने के बाद वो अंदर से स्ट्रॉंग हो गए तीसरी थी कॉफी जिसने कुछ ऐसा किया जो इन दोनों से बिलकुल अलग था यानि कि उसने उस गरम पानी में जाने के बाद में खुद को नहीं बदला बलकि उस पानी को ही बदल दिया बिल्कुल इसी तरह से हमारी जिन्दगी में भी होता है तुम्हारे उपर है कि तुमको इन तीनों में से क्या बनना है एक आलू के जैसा यानि कि जब तुम्हारी जिन्दगी में कोई मुश्किल आए तो तुम अंदर से पूरी तरह से तूट जाओ यानि कि कमजोर पड़ जाओ दूसरा अंडे के जैसा यानि कि जैसे ही तुम्हारी जिन्दगी में कुछ मुश्किले आए बल्कि अपनी जिन्दगी को ही बदं दो ये कहानी है दो दोस्तों की जो कि एक छोटे से गाओं में रहते थे एक बार वो दोनों किसी काम से शेहर गए और वापिस अपने गाओं लोट रहे थे उनके गाओं तक spotsने के लिए उनको एक घने जंगल से हो करके गुजरना था और जब वो इस जंगल से गुजर रहे थी तो एक दोस्त को प्यास लगी और वो पानी ढूंडने के लिए रास्ता भठक गए थोड़ी ही देर बाद शाम हो गई और रात होने ही वाली थी तो उन दोनों की नजर एक गुफा पे पड़ी जो की पेड़ों से घिरी हुई थी चारों तरफ से तो उनोंने सोचा कि यही जगए ठीक है रात बिताने के लिए तो दोनोंने कुछ लकड़ी एखटी करी उस गुफा के अंदर गए और आग जला करके वहाँ पे बैठ गए रात का वक्त था गुफा के अंदर आग जल रही थी बाहर बिलकुल अंधेरा था और कुछ जानवरों की अवाजे आ रही थी तो उन दोनों मेंसे जो एक दोस था वो अंदर ही अंदर डरने लगा क्योंकि उसने भूत प्रेतों की बहुत कहानिया सुनी थी कि रात के वक्त जंगल में कुछ बयानक आत्माएं भटकती है और अगर उनको कोई ऐसा भटका हुआ आदमी मिल जाए तो उसको नहीं छोड़ती तो जब उसने भूत प्रेतों की बात अपने दोस से करी तो उसके दोस ने हसते वे उससे पुछा क्या कभी तुने किसी भूत को देखा है तो उसने का नहीं मैंने तो नहीं देखा लेकिन वो जो अंदर से डरा हुआ था वो लेट तो गया लेकिन उसको नीम नहीं आ रही थी उसको लग रहा था कि शायद यहाँ पर कहीं कोई है जो छुप करके कहीं से उसको देख रहा है उस आग की वज़े से कुछ परचाईयां बन रही थी वहाँ पर पत्तरों पर तो उन परचाईयों को देख करके भी वो डर रहा था फिर कुछ घंटे तक ऐसे ही चलता रहा फिर उसके बाद में क्योंकि वो ठका हुआ था तो उसको नीद आगे लेकिन नीद आने के कुछ देर बाद ही उसको एक सपना आया सपने में उसको एक बहुती भयानक परचाई उसकी तरफ भढ़ती हुई नजर आई अब जैसे जैसे वो अंदर से डरता चला जा रहा था वो परचाई उसके और पास हाती चली जा रहे थी और बड़ी होती चली जा रहे थी और उस परचाई में एक हाथ उसको नजर आया जिसके बड़े बड़े नाखुन थे और वो हाथ उसकी तरफ भढ़ता चला गया और उसके गले तक कोछ नहीं वाला था कि तब ही उडर करके एक दब से उठा फिर उसने अपने दोस्त की तरफ देखा जो कि सो रहा था उसको पकड़ करके जोर से उठाया फिर उसने अपने दोस्त को बताया कि उसके साथ में क्या हुआ तो उसका दोस्त फिर हसने लगा फिर उसके दोस्त ने उसको कहा अब अगर दुबारा से तुझे वो परचाई दिखे तो तुझे वो ही कही हो जो मैं तुझे कह रहा हूं कहने के लिए फिर देखते हैं वो परचाई तेरा क्या करती है तुझे अपने अंदर ये अंदर बोलना है मैं तुझ से नहीं डरता सामने आ तो उसके दोस्त ने वैसे ही किया थोड़ी देर बाद दुबारा से उसको सबने में वोही परचाई नजर आई और वो परचाई धीरे धीरे उसकी तरह बढ़ने लगी लेकिन इस बार वो उस परचाई से डरा नहीं बलकि अपनी पूरी हिम्मत जुटा करके उसने वोही कहा मैं तुझ से नहीं डरता सामने आ मैं तुझ से नहीं डरता सामने आ मैं तुझ से नहीं डरता सामने आ जैसे जैसे वो ये बोलने लगा वो परचाई छोटी होने लगी और उससे दूर होने लगी वो बोलता रहा, वो परचाई छोटी होती रही और धीरे धीरे वो परचाई दिखनी बंद हो गई बिल्कुल ऐसा ही हमारी जिन्दगी में भी होता है हमारे अंदर जितने भी डर है उससे हम जितना डरते हैं हम उतना ही छोटे होते चले जाते हैं लेकिन अगर हम अपने अंदर के डरों से नहीं डरते हैं, और उसका सामना करते हैं, तो दुनिया का ऐसा कोई भी डर नहीं है, जो कि हमें डरा पाए. एक बार की बात है, कुछ साइंटिस्ट ने मिल करके एक बहुत ही इंटरस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया. उन्होंने क्या किया कि एक बहुत बड़ा सा पिंजरा लिया, उसके अंदर पांच बंदरों को रख दिया, और वहाँ पर एक सीडी लगा दी. उस सीडी के टॉप पर कुछ केले रख दी. फिर उन्हों साइंटिस्ट ने क्या किया कि जैसे ही कोई भी बंदर उस सीडी पर चड़ता केलों तक पहुचने के लिए, तो उपर से थंड़े पानी की बारिश करने लग जाते हैं. तो जैसे ही वो ठंड़ा पानी गिरता, उस बंदर के उपर जो की सीडी पर चड़ रहा था, वो फटा-फट से नीचे आता, तो पानी बंद हो जाता. फिर दुबारा से कोई और बंदर उस सीडी पर चड़ता, उन केलों तक पहुचने के लिए, दुबारा से यही होता. दुबारा से उपर से थंड़े पानी की बारिश होती, वो बंदर जैसे नीचे आता, दुबारा से बारिश बंद हो जाती. तो बंदरों ने इसका मतलब ये निकाला कि जैसे ही कोई भी सीड़ी पर चड़ता है तो उपर से ठंडा पानी गिरता है फिर उसके बाद में जैसे ही कोई भी बंदर उस सीड़ी पर चड़ने की कोशिश भी करता तो बाकी के बंदर सब इखटे हो करके उसको पकड़ते, उसको मारते, उसको पीटते और उसको नीचे गिरा देते फिर दुबारा कोई कोई कोशिश करता, दुबारा उसके साथ भी ऐसा ही होता फिर उन scientist ने क्या किया? कि उन 5 बंदरों में से एक बंदर को उस पिंजरे में से निकाला और उस की जगह एक ने बंदर को उस पिंजरे के अंदर डाल दिया अब उस बंदर को नहीं पता था कि यहाँ पर क्या खेल चल रहा है उसको जैसे ही सीडी के उपर वो केले नजर आए वो फटा-फट से उस सीडी के उपर चड़ने लगा अब की बार साइंटिस्स ने कोई बारिश नहीं करी लेकिन फिर भी जो बाकी के बंदर थे उन्होंने इसको पकड़ा, सीडी से नीचे उतारा और मार दे पीटने लग जाए इस बंदर को समझ नहीं आया कि मेरे को क्यों मारा जा रहा है तो उसने दुबारा कोशिश करी जैसी उसने दुबारा कोशिश करी दुबारा से उन चार बंदरों ने वो ही किया तो अब इस नए बंदर के दिमाग में क्या बैट गया कि सीडी पर चड़ना मना है अगर सीडी पर चड़ते हैं तो मार पड़ती है उस सीडी पर चड़ना क्यों मार पड़ती है वो उसको नहीं पता था उसके दिमाग में ये बैट गया कि इस सीडी पर नहीं चड़ना है ना की चार इखटे हो गए और उन्होंने उसको मारा पीटा सीडी से नीचे किरा दिया उसको कुछ समझ नहीं आया उसने दुबारा कोशिश करी दुबारा उसके साथ यही हुआ और अब इस बंदर के दिमाग में भी यही बैठ गया कि सीडी पर चड़ना मना है और सीडी पर चड़ने से मार पड़ती है फिर साइंटिस ने एक एक करके जो पुराने तीन बंदर बचे होई थे उसमें से भी एक एक करके उन बंदरों को निकाला और उनकी जगे पर तीन नए बंदर आ गए अब यह पांचों सीडी पर चड़ते केले तोड़ते और आपस में बाट करके खा लेते बिल्कुल ऐसा ही हम लोगों के साथ भी होता है यानि कि इनसानों के साथ भी होता है हजारों साल पहले कोई प्रथा बनी होती है कोई रीती रिवास होता है जिसके पीछे कोई नो कोई वजे होती है लेकिन वो वजे खत्फ होने के बाद भी वो प्रथा चलती रहती है वो रीती रिवास चलते ही रहते है किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती है ये पूछने की कि हम क्या कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं बस सबको यह पता होता है कि ऐसा ही होता है तो वह experiment जिसके बारे में अभी मैंने आप लोगों को बता है यानि कि वो बंदरों का experiment उसमें तो बिचारे बंदर हैं जानवर हैं उनको नहीं पता है कि question कैसे पूछते हैं लेकिन अगर हम इंसान होने के पथर तोड़ने का काम करता था उसको अपनी जिन्दगी से कोई गिला शिक्वा नहीं था पूरा दिन वो काम करता मेहनत करता दिन के एंड में जो थोड़ा बात पैसा मिलता वो जा करके अपने परिवार के साथ में थोड़ा सा टाइम स्पेंड करता और चैंसिस हो जाता तो एक दिन रोज की तरह वो अपना काम खत्म करके अपने घर की तरफ जा रहा था तो रास्ते में चलते चलते उसके मन में ख्याल आया कि ये भी कोई जिंदगी है कि सुबह से शाम ता मैं पत्थर तोड़ने का काम करता हूँ और एंड में मेरे को थोड़े से पैसे मिलते है जिसमें मुश्किल से मेरा और मेरे परिवार का गुजारा हो पाता है काश कुछ ऐसा हो जाए कि कहीं से मुझे कोई ऐसी शक्ती मिल जाए कि जो भी मैं चाहता हूँ वो सच हो जाए वो अपने घर पर गया उसने खाना खाया लेकिन उसका ध्यान काने की तरफ नहीं था उसके दिमागों यहीख ख्याल चल रहा था उसके बाद में वो यही सोचते सोचते सोगे फिर नीन दाने के कुछ देर बाद उसको एक सपना आया सपने में उसने देखा कि रोज की तरह वो अपना काम खत्म करके अपने घर लोट रहा था रस्ते में उसने एक बहुती बड़ा घर देखा और उसके मन में आया कि काश ये घर मेरा होता और मैं इसका मालिक होता और उसके सोचते ही वो इस घर का मालिक बन गया उसको यकीन ही नहीं हो रहा था कि जो उसने सोचा वो वो बन चुका है लेकिन उसकी खुशी ज़्यादा देन नहीं टिक पाई तो कि उसको एकदम से एक शोर सुनाई दिया उसने अपने घर के बाहर देखा कि एक बहुत बड़ी रैली निकल रही है जिसमें बीचो बीच एक पॉलिटीशन है जो ऐसे से हाथ हिला रहा है और वहाँ पर जितने भी लोग खड़े थे सब उसके नाम के नारे लगा रही थे उसके आगे हाथ जोड़ करके खड़े थे सब उसको देखने के लिए तड़ रहे थे लेकिन उसकी ये खुशी भी जाद देर नहीं टिक पाई धूप बहुत ही तेस थी और उस पॉलिटीशन को आदत नहीं थी इतनी गर्मी में रहने की तो उस धूप की वज़े से उसको चक्कर आ गया और वो भेहोशो करके गिर गया फिर उसको एहसास हुआ कि ये पॉलिटीशन सबसे ताकतवर नहीं है ये जो सूरज है ये सबसे ताकतवर है और उसके मन में आया कि काश मैं ये सूरज बन जाओ तो मेरे आगे कोई नहीं टिक पाईगा और उसका इतना सा सोचने की देर थी और वो सूरज बन गया और वो खुशी से पागल हो गया यूकि पूरी दुनिया को वो ही रौशन कर रहा था और पूरी दुनिया में ऐसा कोई नहीं था जो कि उसकी रौशनी को रोक सके लेकिन उसकी ये खुशी भी ज्यादा देर टिक नहीं पाई पिर कुश ही देर बाद आसमाई में कुछ काले बादल आई जिनंहों ने कि उससूरज की रौशनी को रोक दिया फिर उसको यह एहसास हुआ कि इस दूनिया में ऐसा भी कोई ऐ जिसमें दम है उसकी रोकने का और उसके मन में एक ह्याल उठा कि काश मैं वो बादल बन जाओ और वो बादल बन गया और आस्मान में उड़ने लगा उसको ऐसा लगा कि मैं आस्मान में उड़ रहा और अम मैं जहां चाहे वहां जा सकता हूं लेकिन कुछ तेर बाद वहां पर एक बहुत तेज हवा का जोका आया जो कि उन बाद लोगो उड़ा करके ले गया अब फिर उसे ही समझ आया कि ये जो बादल है वो सूर्ज की रोशनी को तो रोक सकते हैं लेकिन हवा को नहीं रोक सकते हैं ये हवा उनको बहा करके ले जाती है फिर उसके मन में आया कि काश मैं ये हवा बन जाओ और वो हवा बन गया हवा बनने के बाद में उसको अपने अंदर एक अलगी उर्जा का नुभव हुआ वो चाहे तो अराम से बहता और चाहे तो आंदी बन करके तुफान बन करके जिसको भी चाहे उड़ा करके ले जाता उसको विश्वास होने ही लगा था कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली मैं हूँ लेकिन तभी उसके सामने आया एक पहाड उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी लेकिन उस पहाड को वो इतना सा भी नहीं हिला पाया तब उसको यह एहसास हुआ कि इस दुनिया में कोई है जो हवा से भी ज़्यादा शक्तिशाली है जिसमें दम है उस हवा को रोकने का फिर उसके मन में आया कि काश मैं ये पहाड होता है और वो पहाड बन गया लेकिन हर बार की तरह इस बार भी उसकी खुशी ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाई उसको एक जानी पहचानी से आवास सुनाई दी और साथी साथ उसको दर्द होने लगा जैसे कि कोई है जो उसको तोड रहा है उसको मार रहा है तो दर्द से वो चीखने लगा और उसके मन में आया कि काश मैं वो बन जाओ चुकि इस पहाड को तोड़ने का दम रखता है लेकिन इस बार उसकी एक खौईश पूरी नहीं हुई वो रोने लगा चीखने लगा चिलाने लगा उसने अपनी पूरी जाल लगा दी लेकिन इस बार वो नहीं बन पाया उसको दर्द पढ़ता ही चला जा रहा था और दर्द की वज़े से एकदम से उसकी नीद खुली और सामने शीशा था उसने शीशे में देखा और उसको समझ आया है कि सपने में मैं वो क्यों नहीं बन पा रहा था जो मैं बनना चाहता था क्योंकि असलियत में मैं वो ही हूँ ये कहानी है दो दोस्तों की और उनकी दोस्ती की शुरुआत हुती अभी कुछे दिन पहले होस्पिटल के कमरे से जहांपर वो दोनों एड्मिट थे तो दोनों मेंसे जो एक था उसको अभी कुछे दिन पहले एक । इसका अटैक आया था जिसकी वज़े से गर्दन के नीचे की उसकी पूरी बॉडी पैरलाइस हो गई थी और वो अपनी एक उंडली तक नहीं हिला सकता था और पूरे दिन जो भी नर्स उसके पास में आती वो उसको एकी बात कहता कि मुझे कुई ऐसा इंजेक्शन दे दो जिससे कि मैं मर जाओ अब मैं और जीना नहीं चाहता ऐसी जिन्दगी का मैं क्या करूँ तो उसका जो दोस्त था उस कमरे में क्योंकि वो चल फिर सकता था तो रोज सुबह और रोज शाम को उस कमरे में एक खिड़की थी उसके पास में जा करके खड़ा हो जाता और अपने दोस्त को बता था कि उस खिड़की के बार क्या चल रहा है बिल्कुल नीला आस्मान है सफेद बादल है हलकी हलकी हवा चल रही है और कुछ पंची उड़ रहे है एक बहुती सुंदर बीच है जहांपर कुछ बच्चे मिट्टी के घरॉंदे बना रहे है कुछ लोग हैं जो वहाँ पर बैठे हुए बस समुद्र की लहरों को देख रहे है कुछ लोग जॉगिंग कर रहे है कोई एकसरसाइज कर रहा है कोई पतंग उड़ा रहा है वहाँ पर एक आईसक्रीम की स्टॉल है जहांपर कुछ लोग आकर क्या आईसक्रीम खा रहे है और संसेट के टाइम पर जो पानी है वो पूरा गोल्डन हो जाता है और चमकने लगता है तो शुरू में तो जब उसने वो सब बताना शुरू किया तो उसके दोस्त के ओपर जादा असर नहीं हुआ लेकि धीरे धीरे उसके अंदर जीने की चाहा जागने लगी अब वो सुबह का इंतजार करने लगा कि जल्दी से सुबह हो और मेरा दोस्त मुझे बताए कि आज यहां पर क्या हो रहा है कुछ दिन तक ऐसे ही चलता रहा फिर एक दिन जब वो सुबह उठा तो उसने देखा कि सामने वाला बैट खाली है फिर उसने नर्स को बलाया और उसे पूछा कि क्या वो डिस्चार्ज हो गया है तो नर्स ने कहा कि आपको तो उन्होंने बताया होगा उनके पास कुछी दिन बागी थे और कल रात को ही उनकी डेथ हो गई है ये सुनकर कि उसके अंदर की उमीद पूरी तरह से तूट गई क्योंकि सिर्फ उसका दोस्ती था जिसने उसको बाहर की दुनिया से जोडा हुआ था जिसकी वज़े से वो जान पाता था कि बाहर क्या हो रहा है और ये दुनिया कितनी खुबสुर्त है तो कुछ दिन तक तो वो रोता रहा और उसने जीने की चाह छोड़ दी लेकिन दूसरी ही तरफ से उसके अंदर कही ना कही एक नही चाह पैदा हुई कि काश मरने से पहले एक बार मैं खुद अपनी आखों से देखू इस खिड़की के बार कि ये दुनिया कैसी है जैसे जैसे उसकी ये चाहा बढ़ने लगी। उसको अपने अंदर एक अजीब सी एनरजी महसूस होने लगी। और फिर एक दिन उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी और किसी तरीके से वो बेड़ से नीचे गिरा और पकड़ पकड़ करके पकड़ पकड़ करके किसी तरह से उस खिड़की तक पहुचा फिर उस खिड़की को पकड़ करके वो खड़ा हुआ और खिड़की के बाहर देख लिया लेकिन खिड़की के बाहर देखते ही वो गुसे से भर गया उसने जोर से नर्स को आवाज लगाई और जैसे नर्स आई उसने नर्स से पूछा ये तुमने क्या किया ये खिड़की के बार काली दिवार क्यों खड़ी कर दी तो नर्स को समझ नहीं आया वो क्या बोल रहा है और बोली कि मुझे पांच साल हो गए है यहाँ पर जबसे मैं आई हूँ तब से तो एक काली दिवार यहाँ पर है तब जाकर कि उसको समझ आया कि उसका वो दोस्त उससे जूट बोल रहा था और उसने नर्स से पूछा अगर ये काली दिवार पिछले पांच साल से यहां पर है तो मेरे दोस्त ने मुझसे जूट क्यों कहा तो नर्स थोड़ा सा मुस्कुराई और बोली कि मैं ये तो नहीं जानती कि उन्होंने आपसे जूट क्यों कहा लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूं कि जो भी कुछ उन्होंने आपसे कहा उसी वज़े से आप अभी अपने पैरों पर खड़े है तो इस कहानी से हमको ये सीखने को मिलता है कि जो हमारे शम्द हैं जो हमारे वर्ड्स हैं जो हम अपने मुझसे बाहर निकालते हैं उसमें इतनी पावर है जिसकी कोई हद नहीं है वो किसी आदमी को गिरा भी सकते हैं और उसको उठा भी सकते हैं तो अब आप की उपर है कि आप अपनी इस पावर को यूज करते हो या मिस यूज करते हो एक बार एक छोटी सी बच्ची हाथ में मिट्टी की गुल्लक लेकर के भागती हुई एक दवाईयों की दुकान पर गई वो काफी देर तक महाँ पर खड़ी रही लेकिन दुकानदार का ध्यान उसकी तरफ नहीं गया क्योंकि और भी बहुत सारे लोग खड़े हुए थे इसके बाद में जो दुकानदार था और जितने भी लोग खड़े थे वो सब उस बच्ची की तरफ देखने लग गए और फिर उस दुकानदार ने उस बच्ची से पूछा बेटे आपको क्या चाहिए तो बड़े ही भोले पन से बोली कि मुझे एक चमतकार चाहिए ये सु पर एक और आदमी खड़ा था उसने उस बच्ची से पूछा कि बेटे क्यों चाहिए तुमको चमतकार तब उस बच्ची ने अपनी कहानी बताई कि अभी कुछ दिन पहले मेरे भाई के सर में बहुत तेज दर्द हुआ तो मेरे पापा ममी उसको हॉस्पिटर ले गए उसक इलाज के लिए जितने पैसे चाहिए उतने मेरे पास में नहीं है अब उसको कोई चमतकार ही बचा सकता है तब मुझे लगा कि अगर मेरे पापा के पास में इतने पैसे नहीं भी है तो क्या हुआ मेरे पास में तो है तो मैंने जितने भी पैसे जोड रखे हैं वो सारे ले किये और बोली मेरे पास में पूरे 19 रुपए हैं वो जो आदमी वहाँ पर खड़ा था वो थोड़ा सा मुस्कुराया और बोला कि अरे तुम्हारे पास में तो पूरे पैसे हैं इतने का ही तो आता है चमतकार ये सुनकर कि वो बच्ची बहुत खुश हो गई और बोली कि चल होएते और बात कर रहते तो उसकी मम्मी ने उसके पापा से पूछा कि अब तो बता दो ये चमतकार आपने किया कैसे तो उन्होंने अपनी बेटी की तरफ देखा और बोले ये चमतकार मैंने नहीं इसने किया है तो यहां पर एक बहुत बड़ी बात है जो हम उस चोटी सी बच्ची से सीख सकते हैं कि जिन्दगी में कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा होता है और हम लोग हिम्मत हार जाते है तब हमारे अंदर एक बच्चा होता है जो कोशिश करने से कभी भी पीछे नहीं हड़ता है वो हार मानने को तैयार नहीं होता है क्योंकि उसको नाशब्त समझ नहीं आता है वो बच्चा जिसके लिए कुछ भी नामुम्किन नहीं है क्योंकि वो हर हाल में कोशिश करता ही रहता है